आज़ादी के 78 सालों के बाद आज आपको एक ऐसे गांव से मिलवाता हूं मित्रों, जहां पर आज भी रोड नहीं है, बिजली नहीं है और अयोध्या का ऐसा गांव आजकल इन दिनों में काफ़ी ट्रेंडिंग है। यहां पर एक दलित परिवार की 15 साल की मासूम बिटिया से मुस्लिम धर्म के एक शख्स ने अपना नाम हिंदू धर्म से नाम छुपा करके, अपनी आइडेंटिटी छुपा करके लव जिहाद में, प्रेम जाल में फंसाता है और जब बिटिया को उसकी असलियत सामने आती है तो उसके बाद जो है उसके साथ दुष्कर्म करता है, परिवार को जान से मारने की धमकी देता है और अभी 2 तारीख को 7-8 गुंडों के साथ आता है और लगातार जो है परिवार पे हमला करने की फिराक में रहता है। लेकिन अगर पीड़िता के घर में और गांव में उस दिन अगर बिजली का कनेक्शन होता तो शायद ये घटना टल भी सकती थी। आप ये देख सकते हैं, ये घटना होने के बाद सत्ता पक्ष और विपक्ष दोनों से बड़े-बड़े नेता लगातार पीड़िता के घर जा रहे हैं, शोक संवेदना अपनी जता रहे हैं। लेकिन कहते हैं कि अब पछताए होत क्या जब चिड़िया चुग गई खेत। अभी अयोध्या से सांसद हैं अवधेश प्रसाद जी, इससे पहले यहीं से विधायक थे, निवर्तमान विधायक भी हैं और मौके पर यहाँ पर सांसद हैं। कल रात में गांव में आए पीड़ित परिवार से मिलने और गांव वालों की जबरदस्त रोष का सामना करना पड़ा और गांव वालों ने अवधेश प्रसाद को उल्टे पांव यहां से भगा दिया। क्या कुछ हुआ था, क्या घटना हुई थी और क्या कारण है कि भारत के आज़ादी के अमृत महोत्सव में 80 वर्षों के बाद भी इस गांव में सड़क नहीं है, खड़ंजा नहीं है और बिजली का कनेक्शन नहीं है। आइए इन गांव वालों से बात करते हैं। जी भाई साहब, क्या नाम है आपका?
विजय कुमार।
हम्म, तो एक बात बताइए आपका गांव आजकल जो है बड़ी सुर्खियों में है।
जी। जी। जी।
एक नाबालिग बिटिया के साथ, दलित बिटिया के साथ दुष्कर्म होता है, तो आप गांव वालों का इस पर क्या प्रतिक्रिया है, कितने नाराज हैं आप लोग?
जी। जी। ये जो भी घटना हुई बहुत निंदनीय है और ऐसी घटना का सारे समुदाय के लोग, किसी भी समुदाय के हों, सबको निंदा करना चाहिए।
हम्म। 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 हम्म।
यदि ऐसी घटना हम किसी के साथ होती है तो सब लोगों को एक साथ रह करके और जो अपराधी है उसके खिलाफ आवाज़ उठानी चाहिए।
हम्म। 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 हम्म।
कड़ी से कड़ी सज़ा मिले, ऐसा सरकार से अपनी गुहार लगानी चाहिए।
हम्म। हम्म। कड़ी से कड़ी सजा मिले, ये तो बयानों में, मीडिया में और टेलीविजन पे माइक के सामने बोलने में अच्छा लगता है। योगी बाबा के सरकार में बड़े-बड़े दावे होते हैं कि अपराधियों के हौसले पस्त हैं क्योंकि बाबा का बुलडोजर चल रहा है, कानून व्यवस्था अच्छी है। लेकिन पहले भदरसा कांड होता है, 5 साल की बिटिया के साथ दुष्कर्म होता है। रामनगरी इन दिनों इतनी शर्मसार क्यों होती जा रही है, क्या कारण नजर आता है? कानून व्यवस्था की तो धज्जियां उड़ रही हैं, अपराधियों में कानून का खौफ नहीं है।
कानून व्यवस्था जहाँ तक हमको ये लग रहा है कि ये जो अब की चुनाव रहा, इसमें थोड़ा सा जो फेरबदल हुआ है, इसमें कुछ समुदाय के लोगों का मनोबल बढ़ा है।
हम्म। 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 हम्म, हम्म। हम्म। मनोबल बढ़ा है। जो अभी तक बिलों में छुपे थे अब वो बाहर आने के लिए बिल बिला रहे हैं, हम्म।
हाँ, इसका ऐसा लग रहा है, जो समाज से दिख रहा है ऐसी घटनाएं इसके पहले ऐसा नहीं कि नहीं होती थी, लेकिन बहुत ही कम होती थी।
हम्म। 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 तो आप सुने हैं भाई साहब कि इस मामले में जो है लव जिहाद का भी एंगल सामने आता है। एक हिंदू दलित बालिका को, जो कि नाबालिग भी है, उसको प्रेम जाल में एक मुस्लिम युवक है, क्या नाम है आरोपी का? हाँ, शहबान नाम का आरोपी है, उसको अपने प्रेम जाल में फंसाता है और अपना नाम हिंदू आनंद नाम बताता है। ऑन कैमरा उस पीड़िता ने बयान भी दिया है और उसने हिंदू पहचान करके जो है उसको प्रेम जाल में फंसाया।
जी। जी। जी।
और जब उस बेटी को उसकी असलियत पता चली कि ये मुस्लिम धर्म का है, तो उसने जो है बोला कि नहीं, हम तुम्हारे साथ जो है रिश्ता निभा नहीं सकते।
जी। जी।
उसके बाद से वो धमकी देने लगा और उसके साथ दुष्कर्म किया, यौन शोषण किया और जो है उस दिन दो तारीख की रात को जो है आठ दस गुंडों को लेकर के उसके परिवार को जो है टारगेट करने के लिए आया था।
जी। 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 जी।
क्या कहना चाहते हैं?
देखिए, ऐसी जो घटना है उसके द्वारा जानकारी सबको हुई है, हमको भी जानकारी है इस बात की, और इस पर पुलिस बहुत कड़ाई से पीड़िता पर मदद कर रही है और जो दो नाम आए हैं सामने उसमें से गिरफ्तारी भी हुई है, मुठभेड़ भी हुआ है इसी के हाँ, उसी के साथ गिरफ्तार
हम्म हम्म। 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 हाँ, पुलिस के साथ मुठभेड़ हुई है और साबान के पाँव में गोली लगी है और उसको गिरफ्तार कर लिया गया है।
हाँ। हाँ, गिरफ्तार कर लिया गया।
अच्छा, इससे पहले भदरसा में एक ऐसी घटना होती है, वहां भी बारह साल की मासूम बिटिया थी, तो जो आरोपी है मोहित खान, उसके घर पे बुलडोजर चल गया।
जी।
तो आप गांव वालों की क्या मांग है, यहाँ भी बुलडोजर चलना चाहिए कि नहीं?
देखिए, बुलडोजर चलना ना चलना वो हम लोगों का विषय नहीं है, वो सरकार का विषय है।
हम्म। नहीं, फिर आप भी आप भी इसी स्थानीय गांव के निवासी हैं, आपकी मांग क्या है भाई? बिटिया को न्याय मिले कि ना मिले, क्या चाहते हैं आप?
नहीं, बिटिया को न्याय मिलना चाहिए।
तो बाबा का बुलडोजर चलना चाहिए कि नहीं चलना चाहिए?
बुलडोजर यदि ऐसी घटना किया है तो बुलडोजर चलना चाहिए।
हाँ। हम्म। भाई अगर उसने ऐसी घटना की है, उसको अगर ऐसी कड़ी सजा नहीं मिलेगी तो अपराधी तो बेलगाम हो जाएंगे, उनका मनोबल बढ़ जाएगा। भाई साहब, क्या लगता है जो आपके गांव में दलित बेटी से, नाबालिग बिटिया से जो दुष्कर्म वाला कांड हुआ है, क्या लगता है कि जैसे भदरसा में बाबा का बुलडोजर चला आरोपी पर, यहाँ भी चलना चाहिए?
जी जी। जी। जी, इंसाफ तो चाहिए।
हम्म।
हाँ, इंसाफ चाहिए।
हम्म।
हम्म।
तो दो रा, दो तारीख की रात को क्या हुआ था, आपको कुछ याद है?
हाँ, धमकी देने तो आए थे। यहाँ बोले थे कि अगर लड़के को नहीं भेजा गया, साथ में अगर नहीं ले गए तो हम बम गिरा देंगे, किसी तरह से गांव को नष्ट कर देंगे।
हाँ। हम्म। हम्म। कितने लोग आए थे? सात आठ लोग?
हाँ, ऐसे ही थे, सात आठ लोग थे।
हम्म हम्म। क्या कारण है भाई साहब कि आजादी के अस्सी सालों के बाद भी इस गांव के लिए रोड नहीं है, खड़ंजा नहीं है और बिजली भी नहीं है? अगर उस रात बिजली होती तो शायद ये घटना टल भी सकती थी।
हाँ, टल सकती थी, लेकिन हमारे यहाँ ऐसी दुर्भाग्य है कि कोई अगर प्रधान होता है तो अपनी जेब भरने की कोशिश करता है, यहाँ काम करने के लिए तैयार नहीं।
हम्म हम्म। हाँ। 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 हम्म, अब घटना हो गई तो अब सब लोग पीड़ित परिवार से मिलने जा रहे हैं।
हाँ, सब मिलने जा रहे हैं।
एक बात बताइए, कल रात अयोध्या के सांसद सुने हैं चोरी चोरी चुपके चुपके रात में नौ बजे आए थे, तो आप गांव वालों ने उनको भगा क्यों दिया?
जी। जी। जी जी। नहीं नहीं, जैसे वो आए, जैसे सात आठ दिन की घटना हो गई, वो आए नहीं, उस, रात में आए, लेकिन किसी कारणवश नहीं आ पाए।
हाँ। हाँ। हाँ।
आए तो उनको सम्मान।
हाँ। तो क्या लगता है गांव वालों में नाराजगी है?
हाँ, थोड़ा बहुत तो नाराजगी है।
क्योंकि इससे इससे पहले वो विधायक थे, कभी इस गांव में आए बिजली है कि नहीं?
हाँ, कभी नहीं आए, कभी नहीं आए, कभी नहीं।
कभी खड़ंजा देखने आए, रोड है कि नहीं? इस गांव वाले बारिश हो जाती है, एक बार कैमरामैन सहयोगी से कहूंगा दिखा दीजिए भाई साहब, एक बार अपने कैमरामैन सहयोगी से दिखा दीजिए। यहाँ से पीड़िता का घर तकरीबन दो किलोमीटर है। हम भी अपनी फोर व्हीलर गाड़ी पार्क करके यहाँ से दो किलोमीटर गए।
जी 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 जी।
तो जब बारिश होती है लोग निकलते कैसे हैं, आते जाते कैसे हैं?
इतने इतने पानी में आते हैं, समस्या बहुत गंभीर है।
हैं? और आज तक कोई भी नेता इनकी सुध लेने वाला नहीं आया।
वोट लेने के लिए प्रचार प्रसार करते हैं, हमें जिताइए, जीतने के बाद कोई नहीं आता भाई।
हाँ, वोट का प्रचार करने गांव तक पहुंच जाते हैं, जीतने के बाद वो गांव की सुध लेने नहीं आते।
हाँ, नहीं आते।
बड़ा आरोप गांव वाले लगा रहे हैं। अभी हमारे साथ में इसी गांव से एक युवा भाई और आ गए हैं, आइए बातचीत करते हैं। भाई साहब, क्या लगता है ये जो कांड हुआ है khandasa कांड के नाम से, दलित नाबालिग बिटिया के साथ में, आप लोग कैसा एक्शन चाहते हैं इस मामले पे?
जी जी। जी। हम तो ये चाहते हैं प्रदेश सरकार का बुलडोजर चलना गरजना चाहिए फिर से एक बार।
हम्म, अपराधी के घर पे गरजना चाहिए जैसे भदरसा में गरजा है।
जी अगर जी। जी जी।
हम्म।
उसके लिए योगी जी से हाथ जोड़कर मेरा निवेदन है कि बिटिया को इंसाफ दिलाया जाए।
हम्म। हम्म। हम्म।
जी।
कल अयोध्या के सांसद अवधेश प्रसाद भी आए थे पीड़िता से मिलने।
जी।
हम्म।
तो आए थे तो उनको परिवार के लोग ने, पीड़िता के परिवार के लोग ने अपना पूरा गुस्सा फोड़ दिया उनके ऊपर और बोला कि हाँ, मुलाकात हुई पीड़िता के पूरा पीड़िता के परिवार से नहीं हुई, पास पड़ोस के उनके चाचा संबंधियों से हुई मुलाकात।
हम्म। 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 मुलाकात नहीं हुई? सुने। हम्म। हम्म।
तो जी रात में जैसे चोरों की बात आए उस पर वो लोग रुष्ट हुए।
सुने कि रात में आए हैं काफी। हैं? हाँ। तो उन, उन तो, तो उनकी भी गाड़ी वहां तक जा पाएगी? यहीं खड़ी?
नहीं नहीं यही थी पूरा फोर्स जो है उनकी जिप्सी गाड़ी।
हाँ, एक बार दिखा दीजिएगा अपने कैमरामैन सहयोगी से बोलूंगा।
जी, जी जितनी गा, जितनी गाड़ी थी।
आप देख लीजिए मित्रों, आजादी के 80 वर्षों के बाद में जहां देश अपनी आजादी का अमृत महोत्सव मना रहा है, प्रधानमंत्री लाल किले से बड़ी-बड़ी घोषणाएं करते हैं, मगर आज भी इस गांव में बेसिक बुनियादी सुविधाएं नहीं है। हाँ, क्या कहना चाहते हैं?
ये हम ये कहना है आपकी दुर्भाग्य है कि बारिश हमारे अयोध्या में नहीं हुई, नहीं ये सड़क जो है बीम के नीचे जो पलस्तर के नीचे है जगह, वहाँ तक पानी भरता है, ये बिजली भी नहीं है।
हम्म। हम्म, हम्म। बिजली, बिजली भी नहीं है इस गांव में। हम्म।
यहाँ जो आता, जैसे हम लोगों का दुर्भाग्य है कि यहाँ हरदम सत्ता विरोधी सांसद या विधायक होता है, ये यहाँ का दुर्भाग्य है, इसलिए यहाँ कुछ विकास नहीं हो पाता।
हम्म। हम्म, हम्म। हम्म। चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद। तो मित्रों, अभी हम खड़े हैं Ray Patti में, khandasa में, और अमानीगंज क्षेत्र है, और उम्मीद करते हैं कि जो है ये गांव जो है इसमें विकास हो, यहाँ बुनियादी सुविधाएं, सड़क, नाली, खड़ंजा, बिजली इत्यादि चीजें पहुंचे। वीडियो को लाइक करिए, शेयर कीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।